कहानी एक पक्षीपुर नामक जंगल की है, जहां जंगल के तमाम पक्षी रहा करते थे। उस जंगल में एक चील भी रहती थी। उस चील का नाम नरसिम्हा चील था। जंगल के तमाम पक्षी उस चील की बहुत ज़्यादा इज्जत करते थे, क्योंकि वे चील बहुत ज़्यादा अच्छी थी और वह हर छोटे बड़े काम में तमाम पक्षियों के काम आती।
अरे बिरजू, तुम जानते हो वह नरसिम्हा चील कितनी ज्यादा अच्छी है। आज तो उसने मेरी बहुत मदद की है।
हाँ बिरजू, मैं जानता हूँ नरसिम्हा चील बहुत ज़्यादा अच्छी है, परंतु ये तो बताओ कि तुम्हारी उसने ऐसी क्या मदद कर दी आज?
अरे बिरजू, मैं ना असल में दलदल में फंस गया था, फिर पता नहीं कहाँ से वहाँ पर नरसिम्हा चील आ गई और देखते ही देखते उसने मुझे दलदल से निकालकर मुझे बचा लिया।
अरे तुम सही कह रहे हो दोस्त, नरसिम्हा चील है ही इतनी अच्छी, वे सबकी मदद करती है।
नरसिम्हा चील की इज्जत जंगल में दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही थी, क्योंकि तमाम पक्षी उसे अच्छी नज़र से देखते थे। और फिर एक दिन Meeno chidya हवाओं में उड़ रही थी और वह जंगल की सैर कर रही थी।
अरे वाह, आज मौसम कितना ज्यादा अच्छा है। मौसम तो बहुत अच्छा है। अगर इसी तरह आज मुझे कुछ ज्यादा ही अच्छा भोजन मिल जाए तो आज का तो दिन ही बन जाएगा।
Meeno chidya अभी हवा में उड़ ही रही थी कि तभी उसकी नज़र एक जगह पर पड़ती है। कालू कौवे ने जंगल के तोते महाराज को मार डाला था और वे उनके सामने ही बैठा हुआ था। Meeno chidya ने ये सब कुछ देख लिया था।
खून हो गया, खून हो गया, जंगल के तोते महाराज का खून हो गया। अरे कालू कौवे ने ये क्या किया, तोते महाराज को जान से मार डाला।
फिर Meeno chidya फौरन से कालू कौवे के पास जाकर बैठती है।
अरे कालू कौवे, ये तुमने क्या किया? हमारे प्यारे तोते महाराज को मार डाला। तुम तो खूनी हो, तुमने तोते महाराज का खून किया है।
अरे अरे Meeno chidya, तुम तुम यहाँ कहाँ से आ गई? तुम हमेशा से मेरे लिए पनौती हो। जब भी मैं कोई अच्छा काम करता हूँ तुम वहाँ पर अचानक से पहुँच जाती हो।
अरे कालू कौवे, ये उल्टी सीधी बातें मत करो और तुम सीधे से बताओ, तुमने तोते महाराज को क्यों मारा?
अभी Meeno chidya कालू कौवे से ये पूछ ही रही थी, तभी उसे पीछे से आवाज आती है। <laughs> अरे मूर्ख चिड़िया, ये कालू कौवा बेवकूफ सा, ये क्या किसी पक्षी को मारेगा? तोते महाराज को तो मैंने मारा है, मैंने।
Meeno chidya अपने सामने नरसिम्हा चील को देखकर काफी ज्यादा हैरान हो गई। उसे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि ये नरसिम्हा चील इतनी ज्यादा बुरी है।
अरे नरसिम्हा चील, इतना बड़ा विश्वासघात, तुमने हम सब पक्षियों का दिल तोड़ा है। तुम हम सबके सामने कितनी अच्छी बनी रहती थी और आज तुम्हारा असली चेहरा मुझे नजर आ गया है। तुमने तोते महाराज को जान से मार डाला।
अरे हाँ, और क्या, अगर मुझे इस पूरे जंगल का राजा बनना है तो सामने वाले राजा को तो मारना ही होगा ना, वरना मैं राजा कैसे बन पाऊंगी। <laughs>
अच्छा, यानी तुम इस पूरे जंगल पे राज करना चाहती थी, इसीलिए सब पक्षियों से तुम अच्छे से मिलती थी और यहाँ तुमने तोते महाराज को मार डाला। तुम तो बहुत ज्यादा दुष्ट हो। मैं ये बात जंगल के हर एक एक पक्षी को बता दूंगी, देख लेना तुम। अरे अरे चील जी, ये मीनू क्या मजाक कर रही है? इसे लगता है हम इसे अब ऐसे ही जानने देंगे जब इसे हमारी असलियत का पता चल चुका है।
अरे हाँ Meeno chidya, आज तो ये बेवकूफ कौवा भी सच कह रहा है। मैं तो तुम्हें बहुत ज्यादा समझदार समझती थी, परंतु ये क्या, तुम तो बेवकूफ ही हो। मैं तुम्हें यहाँ से ऐसे ही जाने नहीं दूंगी, क्योंकि तुम्हें मेरी असलियत का पता चल चुका है। अब इस तोते के साथ तुम भी मरोगी। <laughs>
अरे चील जी, मैं तो कह रहा हूँ कि इस चिड़िया को हम जमीन में ही दफना देते हैं, फिर ये क्या उखाड़ लेगी हमारा।
अरे वाह कौवे, आज का तुमने रोटी भिगो के खा ली थी जो इतनी समझदारी की बातें कर रहे हो। हम ऐसा ही करेंगे। फिर क्या था, वे दुष्ट नरसिम्हा चील और कालू कौवा दोनों मिलकर Meeno chidya को वहीं पर दफना देते हैं। बेचारी Meeno chidya चीखती ही रह जाती है, परंतु वहां उसकी मदद के लिए कोई नहीं आ रहा था।
अरे बचाओ मुझे, कोई मुझे यहाँ से बाहर निकालो। मुझे इन दोनों पक्षियों का सच सबको बताना है, मुझे कोई बाहर निकालो।
Meeno chidya को जमीन में दफन कर कर वे चील और कालू कौवा दोनों ही तमाम पक्षियों को जमा कर कर बहुत ज्यादा दुखी बात बता रहे होते हैं। अरे मुझे आप सबसे बहुत ज्यादा अफसोस करके ये कहना पड़ रहा है कि हमारे तोते महाराज अब नहीं रहे।
अरे हाँ पक्षियों, हमने अपनी आंखों से देखा है, तोते महाराज अब मर चुके हैं।
अरे नरसिम्हा चील, आप कहती हो तो हम आपकी बात मान लेते हैं, परंतु हमारे तोते महाराज ऐसे कैसे मर सकते हैं?
अरे पक्षियों, अब होनी को कौन टाल सकता है? जो हुआ है हमें उस पर ही सब्र करना चाहिए।
अरे पक्षियों, हमारा जंगल अब बिना राजा के नहीं चल सकता। मैं तो चाहता हूँ कि नरसिम्हा चील पूरे जंगल का राज संभाल लें।
अरे हाँ कालू कौवे, तुम ठीक कह रहे हो। हमारे पूरे जंगल में नरसिम्हा चील सबसे ज्यादा समझदार हैं और ये बहुत ज्यादा अच्छी हैं। अगर ये राजा बनेंगी तो मुझे तो कोई भी ऐतराज नहीं है।
जंगल के तमाम पक्षी कालू कौवे की बात मान लेते हैं और वे नरसिम्हा चील को राजा बनाने के लिए तैयार थे। वहीं दूसरी तरफ बेचारी Meeno chidya अभी तक जमीन के अंदर ही फंसी हुई थी। वह किसी को अपनी मदद के लिए पुकार रही थी।
अरे कोई तो मुझे बचा लो, मुझे इस जमीन से बाहर निकालो, मुझे सबको जाकर सच बताना है।
Meeno chidya अभी आवाजें लगा ही रही थी कि वहां पर एक रंगीन पक्षी आकर बैठता है। उसने Meeno chidya की आवाज़ सुन ली थी। फिर क्या था, रंगीन पक्षी अपनी तेज चोंच से पूरी ज़मीन खोद डालता है और Meeno chidya बहुत ही ज़्यादा आसानी से बाहर आ जाती है।
अरे रंगीन पक्षी, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, आज तुमने मेरा बहुत बड़ा काम किया है।
अरे मीनू, कोई बात नहीं, तुमने भी तो मेरी बहुत दफा मदद की है और मुझे मुश्किलों से निकाला है, तो आज मैंने तुम्हारी मदद कर दी तो इसमें क्या हो गया?
अरे हाँ रंगीन पक्षी, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो।
फिर Meeno chidya फौरन कालू कौवे और नरसिम्हा चील को ढूंढने के लिए निकल जाती है। रास्ते में Meeno chidya को पक्षियों का एक झुंड नजर आता है। Meeno chidya फौरन से वहां पर आकर बैठ जाती है। अभी Meeno chidya देखती है कि नरसिम्हा चील और कालू कौवा दोनों वहीं पर ही बैठे हुए थे और वे तमाम पक्षियों को नरसिम्हा के राजा बनने का पाठ पढ़ा रहे थे।
अरे पक्षियों नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ये नरसिम्हा चील हम सबकी राजा नहीं बन सकती, क्योंकि इसने हमारे तोते महाराज का खून किया है। ये सब मैंने अपनी आंखों से देखा है, और तो और ये कालू कौवा भी इसके साथ ही मिला हुआ है।
नरसिम्हा चील और कालू कौवा हैरान थे कि ये Meeno chidya अचानक से यहाँ कैसे आ गई।
अरे अरे पक्षियों, ये Meeno chidya बिल्कुल झूठ बोल रही है। हमारी नरसिम्हा चील ऐसा कैसे कर सकती है?
अच्छा, आप लोगों को अगर मेरी बात पर यकीन नहीं आ रहा तो जरा इस नरसिम्हा चील और काले कौवे पर तोते महाराज का लगा हुआ खून देख लीजिए, आपको यकीन आ जाएगा।
फिर पक्षी जैसे ही उन दोनों के पैर देखते हैं, उनके पैरों में वाकई तोते महाराज का खून लगा हुआ था। अब तो जंगल के सारे पक्षी ये मान गए थे कि उन दोनों ने ही तोते महाराज का खून किया है।
अरे हाँ, किया है मैंने तुम्हारे तोते महाराज का खून, क्या कर लोगे तुम लोग मेरा?
अरे पक्षियों देखो, ये नरसिम्हा चील कैसे कह रही है, ये दोनों हमारे तोते महाराज के हथियार हैं, मैं तो कह रही हूँ मारो इन्हें।
फिर क्या था, जंगल के तमाम पक्षियों को उस चील और कौवे पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वे सब पक्षी बड़े-बड़े डंडे लाकर उस चील और कौवे को मारने लगते हैं और वे उन दोनों को तब तक मारते रहते हैं जब तक कि वे दोनों मर नहीं जाते। आखिरकार चील और कौवे की मृत्यु हो जाती है और Meeno chidya को सुकून मिलता है कि उसने तोते महाराज को इंसाफ दिलवा दिया। आज Meeno chidya की वजह से पक्षीपुर जंगल एक बार फिर से बर्बाद होते होते बच गया।